नमस्कार दोस्तों कैसे हैं वेलकम बैक टू फैक्ट अन्प्लग्ट आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसे समुद्र के बारे में बताने जा रही हूं जिसका नाम लाल सागर है इंगलिश में इसे रेट सी के नाम से भी जाना जाता है इसका नाम लाल सागर क्यों पड़ा तथा इसके बारे में कई अन्य महत्तकून जानकारियों के बारे में मैं आपको बताऊंगी सबसे पहले तो मैं आपको बता दू कि लाल सागर अफरीका एवं एशा के बीच हिंद मासागर की एक नमकीन पानी की खाड़ी है प्लक्षिन में अन्दन की खाड़ी से लाल साग मिष्र और अरब इसराइल के दो भागों में बढ़ता है। इसका मतलब ये वहा कि इसके एक तरफ मिष्र सुदान जैसे देश है और दूसरी तरफ अरब और इसराइल जैसे देश है। लंबा और संकीन आकार का लाल सागर, भुमध्य, सागर के मध्य और उत्री पश्चिम तता हिंद महसागर के दक्षनी पूर्व तक फैला हुआ है ये रेगिस्तान और अर्ध रेगिस्तानी शेत्रों से घिरा हुआ है जिसमें कोई भी बड़ा ताजे पानी का प्रभाव नहीं होता तो अब बात करते हैं इस सागर की लंबाई और चोडाई के बारे में लाल सागर की लंबाई लगबग 2250 किलोमीटर है तथा चोडाई लगबग 355 किलोमीटर के आसपास है इसके अलावा ये जो समुद्र है वे करीब 490 मीटर गहरा है इस सागर का नाम लाल सागर पढ़ने के पीछे का क्या रहसे इसके बारे में अब जानते हैं जब कोई भी वेक्ती लाल सागर का नाम सुनता है तो उसे लगता है कि ये सागर का पानी जरूर लाल होता होगा इसी कारण से इसका नाम लाल सागर पढ़ा होगा लेकिन आपको एक बात जानकर काफी आश्यर होगा कि इस समुद्र का पानी बिल्कुल भी लाल नहीं है ये बात सुनकर आप भी हैरत में पढ़ गए होंगे कि आखिर इसका पानी लाल रंग का नहीं है तो आखिर इसे लाल सागर किस बेसिस पर और क्यूं कहा जाता है दरसल इस सागर को लाल सागर कहे जाने के पीछे यह रहसे है कि इस समुद्र में ट्राइकोडेशियम इरिथियम नामत लाल शेवाल यानि के काई होती है इस सागर के जल के उपर तैरती है और यही जो शेवाल है वे सागर को लाल रंग परदान करती है इस शेवाल के कारण यह समुद्र लाल रंग जैसा प्रतीत होता है और इसी कारण से इस सागर को लाल सागर यानि के रेड सी के नाम से भी जाना जाता है तो अब हम बात करते हैं जैव विविद्दाओं के बारे में लाल सागर में कई तरह के समुद्री जीव पाए जाते हैं जैसे समुद्री कच्छवा, डॉंग डॉल्फिन और कई स्थान्य मशली की प्रजातियां भी पाई जाती हैं इसके अलावा समुद्री जीवन की एक विस्तरित्र स्रिंखला इस समुद्र में पाई जाती हैं लाल सागर के आसपास वर्ष भर उचा तापमान रहने के कारण रेगिस्थानी जलवाईयू वाले देश इस्तित हैं और इसके किनारे जेद्रा, हिजाज, मेश्र, सुडान, स् की नगर इस्तित हैं लाल सागर के किनारे पे बहुत से छोटे छोटे टापू और दीप हैं जिसके कारण जहाजों को इन में से होकर आने जाने में बहुत कटनाई होती है पहले ये भूमध्य सागर से अलग था पर स्वेज नहर की खुदाई किये जाने से उसमें मिल गया और पुतरी अफरीका था यूरोप का एशिया के देश में स्वेज नहर द्वारा संबंध होने से इसकी वेपारिक महत्वता बहुत बढ़ गई और अभी के समय में लाल सागर समुद्री परिवाहन के लिए बहुत ही महत्वपून स्थान रखता है इस समुद्र से होकर कई भारी भर कमपानी के जहाँ चलते हैं और शाहद ही इससे पहले इस लाल सागर के बारे में इतनी इंपोर्टिंट बाते आपने जानी होंगी तो दोस्तों मैं आशागरती हूँ कि ये जानकारी भरी वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सस्क्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें